Hello guys, welcome back my YouTube channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं ऑर्गेनिक प्रिपरेशन के बारे में, जो chemistry practical notebook standard 12th का है, जिसमें एक्सपेरिमेंट नंबर 14 में हम लोग प्रिपेयर करने वाले हैं Dibenzylacetone. ठीक है, तो इसमें देखते हैं कि हम लोग इसको किस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं और क्या प्रोसीजर है। तो ये जो पूरा एक्सपेरिमेंट है, यहाँ पे आपको एम दिया गया है, ठीक है, और इसमें कौन सा रिएक्शन यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे ये पूरा आपको थियरी में मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे केमिकल रिएक्शन है कि हम लोग बेंजाल्डिहाइड और एसीटोन को मिला के किस तरह से Dibenzylacetone बनाते हैं। ठीक है, तो ये पूरा रिएक्शन है आपको। उसके बाद यहाँ पे हमें कुछ अपरेटस लेने हैं, जैसे कॉनिकल फ्लास्क हो गया, बीकर हो गया, टेस्ट ट्यूब हो गया, फनल, फिल्टर पेपर, बाकी सब चीज़ें। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको केमिकल दिया है, तो बेंजाल्डिहाइड है, एसीटोन है, 10% NaOH है, इथेनॉल है, रिएक्टिफाइड स्पिरिट्स है और आइस है। तो ये सब चीज़ें आपको लेनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको पूरा प्रोसीजर दिया गया है कि आपको किस तरह से स्टेप बाय स्टेप इस प्रैक्टिकल को परफॉर्म करना है। ठीक है, तो ये हमारा पूरा प्रोसीजर है। प्रोसीजर के साथ में एक और बात ध्यान में रखने योग्य है कि आप जो भी प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं उसमें अपनी जो सेफ्टी होती है उसको अपनी प्रायोरिटी रखनी है। आप प्रैक्टिकल बाद में परफॉर्म कर रहे हो, लेकिन पहले अपनी सेफ्टी को आप पहले महत्व दो, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, कोई कोई केमिकल बहुत हजार्डस होते हैं जो आपके बॉडी के लिए बहुत नुकसानदायक होते हैं, तो आपको उसको अच्छे से टैकल करना है। ठीक है, जो हेयर होते हैं लड़कियों के उनको अच्छे से टाई करके लैब कोट के अंदर डालने हैं, क्योंकि जो हेयर होते हैं वो हाईली फ्लेमेबल होते हैं। ठीक है, और आप ये सब बर्नर वाले काम कर रहे हो तो आपको बिल्कुल अपने हेयर है उन बर्नर के सामने नहीं लाना है। ठीक है, अगर आपको बहुत ज़्यादा डाउट है कि हाँ ऐसा नहीं होता है, तो आप अपना एक बाल तोड़ के जला के देख लो कि हाईली फ्लेमेबल है या नहीं है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको रिजल्ट भी दिया गया है, तो हमें कितना यील्ड मिलेगा, 3.4 ग्राम, और साथ में कलर क्या है इसका, येलो कलर। ठीक है, तो इस तरह से ये पूरा प्रोसीजर है। साथ में यहाँ पे रिजल्ट आपको दिया गया है। उसके बाद हमें यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे गए थे, तो यहाँ पे हमें टोटल 5 क्वेश्चन पूछे हैं, तो पांचों का क्वेश्चन यहाँ जो आंसर है यहाँ पे आपको दिया गया है। ठीक है, पांचों का क्वेश्चन यहाँ पे आपको मार्क करके दिया गया है। फर्स्ट का है येलो कलर, सेकंड का है कंडेंसेशन, थर्ड का है 2 बेंजाइल रिंग्स, फोर्थ का है aliphatic ketones and the aromatic aldehyde, fifth का है इथेनॉल। ठीक है, तो ये हमारा MCQ हो गया। उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन आंसर था, तो यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चन पूछे थे, तो यहाँ पे हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला पूछा है Dibenzylacetone का, तो उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है C17H14O। उसके बाद हमें पूछा था कि which reagent is use for the condensation of the benzaldehyde and the acetone, तो इसके लिए हम लोग कौन सा रिएजेंट यूज करते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, फिर उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है write the name reaction for the preparation of dibenzyl acetone, तो यहाँ पे हम लोगों ने कौन सा इस्तेमाल किया था रिएक्शन, वो है क्लेजन स्मिथ रिएक्शन, ठीक है। ये आपको यहाँ पे थ्योरी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये हो गया, तो आपको थ्योरी अच्छे से पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन हमें पूछा था, it is necessary to reach crystallization to the derive benzaldehyde benzyl acetone obtain from the reaction, explain why, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि what will be the product obtain when the equivalent benzaldehyde react with the one equivalent of acetone, ठीक है। तो इस तरह के आंसर क्वेश्चन आपको यहाँ पे दिए गए हैं और सबका आंसर यहाँ पे आपको दिया गया है, ठीक है। तो ये प्रैक्टिकल यहीं पे ख़त्म होता है। तो अगर आपको इस प्रैक्टिकल में कोई डाउट होगा तो प्लीज़ आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको कोई study related paper question related कोई भी चीज़ हो तो आप हमें instagram पे मैसेज कर सकते हैं। तो आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा आपसे निवेदन है प्लीज़ हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, बिल्कुल मुफ्त है, किसी तरह का आपको कोई चार्ज नहीं देना है, ठीक है। और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो भी अपना प्रैक्टिकल परफॉर्म करें, अच्छे से करें, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।